तर्फ रिकार गाई तो एक बड़के आपके सामें तो हमारा भी नाम बता लो मेरे चैनल का नाम है स्रिम ग्राइट तो जाएट से लिखेगा और लाइट दीजेगा और ये करफ प्यार दीजेगा तो प्यार इंडशेट लाइट तो गाईस हम जा रहे थे तो रास्ता में मुझे कुछ मिला देखने के लिए तो मुझे बहुत अच्छा लगा मैं देख रही हूँ वह क्या है मैं आपको भी दिखाना चाहते हूं देखे गाईस तब त्यारा ब्यारा बर्ट्स है ये वाइस वाली और ये ग्रीन ये लेकि ये पीजन है और ये चुटी चुटी बर्ट से किते क्यूट लग रही है न ये देखे गाईस लेकिन गाईस में एक बात बोलना चाहती हूं किसी भी पक्षी को पिंजडे पे नहीं रखना चाहिए किसी भी पक्षी को पिंजडे पे नहीं रखना चाहिए क्यूंकि उसका भी जिंदगी होता है और किसी को बांद के रखे किसी का प्रीडम आपको उसे पिंजड़ा में क्याद कर ले वो चिछी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है गाईस बस दिए लोग आभी आपने बिजन किसी भी पक्षी को पिंजड़ा पे क्याद ना करें मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है गाईस मैं आपसे एक रिक्लेस करना चाहती हूं गाईस कि अगर आप लोग भी पक्षी पालते हैं तो प्लीज किसी को भी पिंजड़ा पे ना पाले उसकी भी दो पंच है अकात में उ जाए लड़की ओड़का किसी के भी प्रीड़म के उपड़ना कभी बंदिस नहीं करना चाहिए और यह मुझे आपको तो पता है गाईस कि घर में आते ही गर्मी की मौसम की दस्तक यहां तक खोली अभी तक नहीं आई है लेकिन उससे पहले क्या आगई है मैं आपको दिख तरबूज आ गई है तो यह डेखिए लाल लाल तरबूज है मैया क्यासे देरें तरबूज कि तीस रुबा कीलो में बिक्री हो रही है और अभी तक पूरी गर्मी पड़ी नहीं है और होली आया ही नहीं है लेकिन तरबूज आ गई है तैंक यू इसको बोलते डियर और और बेख सकते हैं यह वाल अभी खड़ाब हो चुका है तो यहां पेंटिंग चल रही है गाइस देखिए हमारे लेवर जो है जम शेत्पुरियल लेवर वो किस्ता मा रहनत से इससे बना रहे है फिर से तो गाइस आपने देखा कि मैंने ब्लॉग अभी शूट कर चुकी हूँ तो फिर नए ब्लॉग के साथ आपके साथ मिलूंगी और तब तक ये लिए आप स्वस्त रहे हैं मस्त रहे हैं खुस रहे हैं मेरी तरह और हाँ एक बात बोलने कभी नहीं भूलिएगा हमेरा ही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते